प्यारे विद्यार्थियो नमस्कार मैं हाथ वाड़ा अध्यापक अमेश्वर नरायन आज जसी जो पड़न जा रहे हैं वहाए पाठ थीसरा पाठ दा नाम है खनीच पदार्थ अते शक्तिसाधन अते पाग दूसरा एस पाठ दे समंध वіч असी पाग पहला जो है उस दी चर्चा आशी आलड़ी कार चुके हैं अज असी पाग दूसरे दी चर्चा करन जा रहे हैं जेमे कि तोहान नो पता है कि पहले पाग दे विच असी एस पाठ नो जदू शुरू कीता सी शुरू करदे सार ही असी आख्या सी कि इस पाठ दे दो हिस्से जड़े ने बड़े अराम दिनल कीते जा सकते पहने हिस्षा खणीच पदारत आते दूसरा पाक जड़ा एदा बनदा अगMO च्राइडब्श किप और जब काने हैं बारत आधे पहले पाक दीच जैसे खनिजपदार्थां तो शुरूआद कीती सी, तो प्यारे बच्चियों आओ अज शुरू कर दें हाँ कि जड़ा सब तु पहला ता सी ओधी शुरुआत कर दें जड़ा की पहला सी छाड़ाई सी खनीच पदार्थ एना विच्छों साड़ाई जड़ा खनीच पदार्थ रहा गया सी ओसी अबरक अबरक नो अंग्रेजी पाशा देविच माईका वियाक देने M.I.C.A. माईका ए छोटिया छोटिया तैवाँ देविच टुट भी जानदाया अबरक एक आतातू खनीच पदार्थ ए अते ए आम तोरते अगनीच अटाना देविचों प्रापत हनदाया एक कई उद्योगां देविच वर्तिया जानदाया क्योंकि ए बिजली दा कुचालक हनदाया कुच है तामबे दे विच्चों दे बिजली जडिया बड़ी अराम देना लंग जन्दिया लोहे दे विच्चों भी लंग जन्दिया जिना विच्चों बिजली लंग जन्दिया उननों सुचालक आख देने और जिदे विच्चों बिजली नहीं लंग सकती उसनों कुचालक जिस तरह की कंडेंसर, इंसुलेटर, बिजली दिया प्रैसा ने, पठ्ञाहान, रेडियो ने और टेलिविजन ने इन दे वीच इस दी वर्तों जडिया कीती जन दिये और अबरक पैदा करनवाले अगर असे विशविच देशां दिगाल करिये, ता अबरक पैदा करनवाले मुख देश जडिने यूएस से, रूस, पारत, फ्रांस, अर्जंटीना अते दखनी कोरिया ने पैदावार दे हिसाब दे नाल पारत एस विच सारे देशां तों अगे रहा है, पारत दे विच अबरक जो है, ओ पैदावार जडियो दे कीती जान दे सी, पारत पहले नंबर ते आउंदा सी, परन्तु आज दे समे दे विच पारत विच अबरक दी पैदावार पहले कट रही है पार्त दी कुल पैदावार दा 95 प्रतिशत अबरक जो है ओ पार्त दे तिन राज आंदर परदेश राज्यस्थान ते चार खंट इन तिन राज्यां दे विच्वी प्रापत हुंदा है इस्तु इलावा बिहार गुजरात केरल मद परदेश 36 गड राज भी अबरक पैदा कर दे देश दे मुख जिले जो है गिने कुछ राज्यां दे जो कि बहुत परशिद ने अबरक दी पैदावार दे विच उना विचों आंदर परदेश दा नलोर विशाखा पटनम अते कृष्णा जिले ने राज्यस्थान दे विच जैपूर और उदेपूर हन और बिहार दे विच गया और हजारी बाग ए सारे जिले ने जिना दे विच अबरक बहुत पैदा हनदा है प्यारे बच्चेओ एसी खनीच पदार्थ जड़े कि अपा पहला कार चुके हैं और इस तो अगला जड़ा खनीच पदार्थ है ओ है परमानु खनीच पदार्थ जो क शक्ती साधना दे विच भी एदी गिंती कीती जान दी है लेकिन परमानु खनीच पदार्थां दे शिरेणी दे विच ही आऊंदा है परमानु खनीच दे विचों मुख है गे ने यूरेनियम थोरियम बैरीलियम लीथियम ते जिकरोनियम ए किसमा जड़िया ने ए एदी व पदार्थां दू पैदा किती जान दी है उसनों असी प्रमानु उर्जा आख दे हैं प्रमानु उर्जा दी पैदावार वास्ते इन पदार्थां दी मजूदगी अते तक्नीकी ग्यान दे साधना दा विकास बहुत जरूरी है क्योंकि प्रमानु जोहान ये बहुत पात्रा देविच उर्जा पैदा कर देने एस करके इना नू जानन दे लई बहुत ज्यादा तक्नीकी ग्यान दी जरूरत है विश्व पद्दर देविच जदू असी देख देहा तां USA, रूस, जपान, UK और पार्तवर्गे जो देशान इना ने अपने देशान देविच प् बनाए होए ने, USA जो है इस संसार दा सब तो बड़ा यूरीनियम पैदा करनवाला देश है, कनेड़ा, दखनी अफ्रीका, अस्ट्रेलिया, जर्मनी, तिस स्पेन, अजेहे देश ने जिन दे विच यूरीनियम पैदा कीता जान दा, और एस तो इलावा थोरियम जो है, थो ब्राजील, आस्ट्रीलिया, मलेशिया, शिरीलेंका और पारत, हून असे देख देहां की पारत विच परमानूं पदार्थान दी पैदावार किधे किधे हुं दी है, तो तिन हिस्येंद विच असे परमानूं पदार्थान दी वन्ड़या है, एह गेने यूरीनियम, थोरि यूरीनियम जो है चारखंड राज दे विच इदी पैदावार कीती जन्दी है और जित्थे पैदावार हुंदी चारखंड दे विच ओहान सिंग भूं और हजारी बाग इससे तरह चारखंड दे नाल ही बिहार स्टेट है बिहार दे विच गया स्थान ते यूरेनियम दी पैदावार कीती जन्दी है इस तो इलावा उत्तर प्रदेश दे सहारनपूर दे विच और राजस्थान दे उदे पूर दे विच यूरेनियम पैदा कीता जन्दा है नेक्स्ट आंदा है थोरीम, थोरीम जडे राज्यांद वीच पैदा कीता जानदा है पार्त दे ओराज्यान, केरल, चारखंट, बिहार, राजस्तान ते तमिल्नाडू और अंथ वीच लीथियम दे बारेज ज़गो सी देख दे हाँ, ता लीथियम पैदा कीता जानदा है चा प्रमानुखनिज पदार्थां दी वर्तों जो है बड़ी सावदानी देनाल करनी चाहिए क्योंकि इना दी वर्तों विच जरा जिन्नीवी अनगैली अगर हो गई ता ओ मनुख जाती वास्ते बहुत खतरनाक सिद्ध हो सकती है इस पदार्थ सिर्फ देश दी उनती वास्ते हुंदा और इस करके सिर्फ देश दी उनती वास्ते ही उर्जा पैदा करन लेही इस दी वर्तों कीती जानी चाहिए ना की तबाही वास्ते इस वेची साड़े जड़ी है मनुख ता दी पलाई ते समयदारी होवेगी इस तू अगे अपा चलिये उर्जा दे साधना दे बरे अपा चर्चा कर दे हाँ मनुख नू वक वक कमा दे वास्ते शक्ती परदान करन वाले साधना नू उर्जा दे साधना दे नाम दिता जन्दा है मनुख नू अपने कारदे चुले तू लएके वड़े वड़े उध्योगां तक नू चलाउन दे लई उर्जा दी लोड पेंदी है उर्जा दे बहुत सारे साधन हुंदे ने जिना दी वर्तों मनुख काफी लंबे समय तू करदा आ रहे है तो प्यारे बच्चेओ उर्जा दे साधना विच्चू होर जेड़े वस्तों दे सी पर्योग कर देयां उना विच्चू है कोला, तेल, कुदर्थी गैस, अते बिजली ए मुख चीजा ने जिना तू उर्जा पैदा कीती जन दी है इना नो असी उर्जा दे रिवायती साधन विआख देयां इस तू बाद असी अगर देखिए ता एदे वेच कुछ साधन रिवायती एदा दे हैगेने बेशक साधियां लोडा नो पूरा कर देने लेकिन जुरूरता पूरियां करन दे नाल नाल इना तू परदूशन वी सैल दा उदारन दे तोरते जीदा कोईला है जड़े साधे बिजली पैदा करन वाले थर्मल प्लांट ने उन्हों थर्मल प्लांट्स दे वेच भी कोईली दी वर्तों हुन दी है हुन एदे वी दो पक ने एक पासे ता इस शक्ती दी पूर्ती करके इस शक्ती दी वर्तों करके असी ओर्जा दा पैदा कर दे हैं लेकिन दूसरे पासे कोईले दे जलन दे नाल तूँआ पैदा हुन दा है और इस तूँए दे नाल वातावर्न दूशित भी हुन दा है अलग लग सरकारां जो हान वो अपने अपने देशां दे विच कोले दी था होर विकल्प उर्जा दे लबण दी कोशिश का रही हान इस तो बाद है पेट्रोलियम पेट्रोलियन पदारत इस दी उर्जा जो है सडे उद्योगां तो इलावा जिनने वी यातायात और आवाजाई दे सादन ने उनन दे विच इस दा प्रयोग कीता जन्दा है पेट्रोलियन तो इलावा नैच्रल गैस है इन नैच्रल गैस सडे करांदे विच रसोई दे विच का मामदी है और इस तो इलावा यातायात दे जो सादन ने आजकल पुनांदे विच भी वर्तों कीती जहान लग पई है जिसनों सी सी एन जी आख दे हैं प्यारे बच्चो अगे है बिजली इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रिसिटी तो बिना ता आजकल जीवन दी कल्पना करना वी बहुत ओखा है इना ओर्जा दे सादन तों इलावा जो की रवैती सादन ने हुन मनुख होर भी नवे सादन दी वर्तों करन लग पया है इस शक्ती ते सादन जो नवे हैगे ने उना विचों देखन वाली गाले है कि इस सस्ते ने और नवे ने और कुछ सादन ते अजेहे ने जिना नू दुबारा जड़ा है अपां वर्तों विच ले आ सकदे है और सब तो वड़ा गोण जड़ा ओना विच ए है कि इना दे नाल किसे भी तरह दा प्रदूशन भी नहीं होंदा और एस करके इना सादन दी वर्तों जड़ी है ओ ज़्यादा तो ज़्यादा सानू करनी चाही दी है ता जो इना दे नाल जित्ते सादी लोड पूरी हुंदी है उस दे नाल नाल सड़वाता वर्न जो है ओवी बच्या रेंदा है तो ए जड़े शक्ती दे नमे सादन ने इना नू असी नमे सादन करके आख देया जान नमे सादन करके पुकार देया देखिए कि नवे सादन केड़े केड़े ने इना विचों सब तू प्रसिद्ध जो है जो आजकल सड़े देश्दियां सरकारां एसनू प्रमोड कर रही है हान ओ है सूर्जी उर्जा प्यारे बच्यों तो हनू पता होवेगा कि साड़े देश्दे विच्वी सरकार वल्लों भी सूर्जी उर्जा नू अपनाऊन दी एप्रमोशन कीती जान दी है और सानू सार्य नू वग तो वग एस सूर्जी उर्जा दा प्रयोग करना चाईदा है क्योंकि सूर्जी उर्जा एक अजेहा शक्ती दा सादन है जड़ा की कदी वी ना खतम होन वाला है और इस दा कि से भी तरह कोई नुकसान नहीं है और हर पासे इस दे सानों फैदे ही फैदे नजर आन्दे हां क्योंकि इदे नाल ना ता कोई बिल आंदा है अते ना ही कोई नुकसान होंदा है और असी जान दे हैं कि बहुत सारे कहरान दे विच कुछ लोका ने solar plates लगाईना हुईनाने और ओ एस सूर्जी उर्जा दा प्रियोग जडा है कर देने और साड़े कुछ स्कूल जो हान जां उद्योग भी हान उनन दे विच भी सूर्जी उर्जा दा प्रियोग जड़ा कीता जन्दा है प्यारे बच्चेओ साड़े राज्यस्थान और गुजरात दे विच बहुत वड़े वड़े सॉलर प्लांट लगाएगे हन जिना तूँ ए सूर्जी उर्जा पैदा कीती जन्दी है और बहुत सारे करानू ए बिजली जड़ी है पुचाई जन्दी है इस तूँ इलावा है पौण शक्ती पौण शक्ती एक होर अजेह सादन है जिसते नाल वायू परदूशित नहीं हन दी और अजेह सादन जिड़े ने ए हार्थां ते प्रियोग दे विच नहीं ले आए जा सकते इन दो प्योग सिर्फ उत्ते ही संभव हो सकता है जिते अक्सर हवावा जड़िया हन ओचल दिया हन और गुजरात दे विच पौण शक्ती दे नाल कुछ थामाते जो है ए शक्ती सादन दा प्रियोग कीता जन्दा है और कई थामाते इन पौण शक्तियां दे नाल चक्षियां वी चलाइए जान दिया हन तो ए पौण शक्ती दा जो सादन है ए वी एक नवा सादन है और परदूशन तो रहित है इस तो इलावा होर जड़े सादन नवे आंदे ने उना विच्चो है समुंदरी लहरां समुंदरी लहरां दा सादन जा शक्ती सादन जो है इस नो उसी जो लहरां उपर उठतीयां ने उन्हों तोसी एस उर्जा नू प्यादा करन्दा काम लेंदेयां तो इवी साधन जड़ा है बड़ा एक कुदर्ती साधन दी तरह है इदे विछ सानू कोई जो है बोता नुकसान नहीं हुंदा इस तो इलावा तर्थी दे हेठा सी देख़ दे हां की बोत सारी तांप उर्जा है उस तांप उर्जा दवी आजकल प्लांट बनागे फैदा ले जन्दा है येवी एक शक्ती दा नमा साधन है और अंत विच जवार पात्ता दी शक्ती दवी फैदा ले जन्दा है इस सारे सादन अजेहे हान जिनात तुसान नो कोई भी नुकसान नहीं होंदा और ना ही वातावर नो नुकसान होंदा है इस तो बाद है गोबर गैस उर्जा गोबर गैस तो जड़िय सी उर्जा प्राप्त कर देया इस ते फाइदे साड़े पिंडा दे विच बहुत ज़ादा हो सकतेने क्योंकि गोबर जो है ए साड़े रूरल एरिया दे विचों काफी असानी देनाल जो है इकठा हो जन्दा है और ये जो व्यर्थ पदार्थ है इस से व्यर्थ पदार्थ नो गैस दे रूप दे विच शक्ती एदी प्रापत किती यंदी है और इस नो सी गोबर गैस उर्जा आख दे हैं और बहुत सारे पिंडाने विच ए गोबर गैस दे प्लांट लगे होए हन और पूरे दा पूरा जो पिंडा है उस सारी जो उत्वंदी गोबर गैस दी जो शक्ती है उते उस दा प्रियोग किता जन्दा है तो प्यारे बच्चेव असी इस पाठ दे विच जिनने वी पॉइंट्स रन उनांदे बारे चर्चा कीती है देशनों तरक्की करन्दे वास्ते इना खणिच पदार्थां दी वर्तों कीती जन्दी है और जड़े देशने कोल जादा तो जादा एक खणिच पदार्थान उनांदी वर्तों सही टंग दे नल करदे हन और पैदा करदे हन और जिननी पैदावार हुंदी है उन्ना ही असी इना तो फैदा उठा सकते हैं और दूसरे हिस्षे देविच आज असी चर्चा जड़ी है कीती है शक्ति साधना दी और शक्ति साधना देविच असी दो तर्श्टिसाधन देखे एक रिवायती शक्ति साधन जो की पुराणे शक्ति साधन ने और इस तों इलावा ओ शक्ति साधन जड़े की बिलकुल नवे शक्ति साधन ने और इनने विचो असी एक अल नोट कीती कि जिनने भी नमे शक्ति साधन ने उननना वद तों वद सनु प्रयोग करना चाहिदा है और क्योंकि ए नमे शक्ति साधन जो हान ए वातावरनों दूसित नहीं कर दे और इनननाल काफी जड़ा है फैदा हमदा है तो आओ हुन असी कुछ एस लेसन दिनाल टुक दे जो प्रिशन हान उपकरांगे सब तो पहला पकर दे हाँ बहु विकल्पी प्रिशन सब तो पहला प्रिशन है उर्जा दे साधन हान केड़े केड़े कोला टेल बिजली जहां उपरोक्त सारे तो प्यारे बच्चेओं असी देख दे हाँ कि ए सारे ही उर्जा दे साधन है गेने तो इस करके ससा जो विकल्प है वो बिल्कुल सही है उपरोक्त सारे तो दूसरा प्रिशन है नवे शक्ति दे साधन केड़े हन उड़ा तामबा एड़ा सूर्जी उर्जा इड़ी लोहा सशा उपरोक्त सारे तो प्रिशन है नवे शक्ति दे साधन और जदो असी उत्तर देखना है एड़ा विकल्प जड़ा है वो सड़ा सही है सूर्जी उर्जा जो है एक शक्ति दा साधन है इस्तु बाद तीसरा प्रिशन है आज दे समय विच इस दी पैदावार काट रही है यानि की केड़ा खनीज पदार्थ है जड़ा की पैदावार आज कल काट रही है पहरे बच्चो ए चार विकल्प ने पहला है उड़ा अबरक एड़ा सोना इड़ी तामबा और सस्सा इना विच कोई ने तो सोचो एड़ी विच केड़ा पदार्थ अपपड़ेया सी कि जड़ी पैदावार काट रही है ये तिन्नों ही खनीज पदार्थ ने तो आओ देखिए सब तो पहला जड़ा उड़ा है ए अबरक एड़े बारे गयल किती जारी कि इस दी पैदावार जड़ी काट रही है क्योंकि इस दी विकल्प जड़े ने ओ देशा ने होर भी काफी खोज लेने इस करके इस दी जो पैदावार है ओ हुन काट रही है अगला प्रिशन है पार्थ दी कुल पैदावार दा 95 प्रतिशत हिस्सा तीन राज ही कार लेन दे हन किस दी पैदावार हुन इदे विच अगे विकल्प दित्ते ने ओडा बिजली एडा प्रमानूर्जा इडी अबरक ते ससा उपरोक्त सारे तो प्यारे बच्चे जदो असी इननों असी पाड़ रहे सी ता उदे विच 95 प्रतिशत हिस्सा तिन राज ही जड़े पैदा कर दे सान उस विले ऐसी देख्या सी कि एडी पॉइंट विच जो लिख्या है अबरक इस दे बारे गाल कार रहे सी तो अबरक जो है पॉइंट ए बिलकोल सही है अगला हिस्सा है खाली स्थान परों तो अबरक कई डैश विच वर्तिया जन्दा है पैला प्रेशन है अबरक कई डैश विच वर्तिया जन्दा है तो सोचो एदे विच की परिया जा सक्दा है हाँ बिलकोल सही है एक कई उद्योगा विच वर्तिया जन्दा है दूसरा प्रेशन है अबरक बिजलीदा बैश है बिजली दा की हो सकदा है प्यारे बच्चो एजे बारे अपा जदू अबरक दी गाल घिती सी ता बिजली दी गाल जड़ी है ओ नेचरली जुड़ जन्दी जो दू यसी अबरक दा नाल लवांगे बच्चे याद रखना है कि बिजली दा नाल जड़ा है जुड़े होएगा तो अबरक बिजली दा डैस है सोचो जरा एदे विच की आना है हाँ एदे विच कुचालक आना है एदे विच कुचालक है इसे करके दी खास करके बिजली दे कमा दे विच कि बिली दे उद्योगांदे विच वर्तों की ती जन्दी अगला तीसरा प्रेशन जो है इवी अबरक दे नाल ही रिलेटड है अबरक डैस चटाना विचों प्रापत हुंदा है तो बच्चे ओद्वसी चटाना दा भी नाम ले आ सी जो अबरक दे बारे गाल कार रहे सी सोचो जरा खेडियें चटाना चों प्रापत हुंदा है हाँ ए अगनी चटाना तों प्रापत हुंदा है और अगला प्रिशन है परमाणू डैस पदारथां दी शक्ती विच श्रेणी विच अंदा है प्रमाणू डैश पदार्थां दी श्रेणी वीचे आंदा है तो एते डैश दिविच की परना है सोच के दसोजरा शाबाश चलो देखी अपां की आवे गए थे प्रमाणू खणी चे पदार्थां दी शक्ती दिविचे आंदे हां तो तिन्नों तरंदे जड़े पदार्थने परमाणू अपा तिन के समय दिया देखिया सी परमाणू दिया यूरीनियम थोरियम और बेरियम इस सारे ही खणी चे पदार्थां दी श्रेणी दिविचे आउंदे तो लास्ट पॉइंट पंजमा है डैश दे कई साधन हां प्यारे बच्चे वे थे सोचो जो रखी आ सकता है डैश दे कई साधन हां हाँ दूसरा जड़ा पॉइंट सी यह पां उदे विचे पढ़या सी बिलकुत सही है शक्ति दे कई साधन हां इन वसी उर्जा भी कह दिनने हां और शक्ति भी कह दिनने हां जिस वसी कहने हां कि शक्ति दे कई साधन हां तो अगल उर्जा दे कई साधन हां जिस तरह की कोईला है, बिजली है, पेट्रोलियम है और इस तरह होर भी कई सादने जिना सारें तुम शक्ती प्राप्त हों दिये यानि की उर्जा प्राप्त हों दिये तो अगे अपा वदिये, अगे है हेट लिखे प्रिशन दा उतर एक तों पंदरा शब्दान विच दियो, तो प्यारे बच्चेव सामने उतर भी लिखे हो इने, अबरक किस रंग दा होंदा है, तो अबरक जो है पूरे काले जा सफेद रंग दा होंदा है, अगला प्रिशन ह है कि पारत पहला केड़े खनी चुपदार्त दी पैदावार सब्तों अगे से, हाँ, सब्तों पैदावार जड़ी जादा होंदी सी, पहले नंबर ते हंदा से इपारत है, उसी अबरक माई का जुन्वा सी आख देया, और क्योंकि अबरक दे विकल्प होर बहुत सारे प्रेनियम पैदा करने वाला केड़ा देश है, तो ए देश है अमरीका, किस दी वर्तों तबाही ले आ सकती है, तो एस दी फॉइंट दे विच असी पड़े आ सी कि परमानों दी शक्ति जाँ परमानों उर्जा है, एदी सानुत्य आंदे नाल वर्तों करनी चाही दी है, न अगला प्रेशन है, उर्जा दे कोई दो नमे साधना दे नाम लिखो, ऊर्जा दे दो नमे साधन जोहान, ओहान सूर्जी अते जवार पार्टे दी उर्जा, तो प्यारे बच्चेों, अगे जो है सही अते गलत दे निशान लगाओ, ए पांज प्रेशन ने, उर्जा दे दूसरा स्वाल है अबरक कई उद्योगां विच वर्त्या जन्दा है तो एवी बिलकुल सही है कई उद्योगां दे विच वर्त्या जन्दा है और खास करके बिजली दे उद्योगां दे विच पोन शक्ति नवे साधन दी श्रेणी विच शामल है एवी बिलकुल सही है पार्त विच परमानु शक्ति के इंदर बनाएगे हन एवी अपन जदो आपसी गाल कारे सी एवी बिलकुल सही है जिवाब अबरक एक आ तातू खनीच पदार्थ है क्योंकि ये तातू नहीं है तो ए आ तातू दे विच आउंदा है एवी एक आतातू खनीच पदार्थ है एवी बिलकुल सही है तो प्यारे बच्चियों आज दे एस लेसंदे विच जो असी चर्चा कीती है आस है तो अनू एस लेसंदे जो मुख पॉइंट हन वो पता लग गए होंगे तो बहुत बहुत तनवाद झाल झाल